नमस्कार दोस्तों, नेचरल लाइफ में आपका स्वागत है। आज के वीडियो में मैं आपशे शेयर करूँगी कैसे कोकोनट ओयल की मदद से हम सरीर के शारे अंचाहे बालों को दूर कर सकते हैं। अंचाहे बालों को हटाने के लिए बहुत सारे उपाय किये जाते हैं। जैसे कि वैक्सीन, ट्रैडिंग वगर पर इन सब में बहुत दर्द होता है। लेकिन आज मैं आप सब के लिए एक ऐसी रेमेडी लेके आई हूं जिसमें बिल्कुल भी दर्द नहीं होगा। और ये पूरी तरह से नैचरल है, जिससे कोई भी साइड इफेक्ट भी नहीं होगा। और बिल्यूमी आपको इसका बहुत ही अच्छा रिजर्ट मिलेगा। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं कि इसे कैसे बनाना है। सबसे पहले हमें एक बावल में वीट फ्लोर यानि कि घीहूं का आटा लेना है तीन चम्मच। अब हम इसमें एड़ करेंगे आधा चम्मच टर्मरिक यानि कि हल्दी। अब हम इसमें मिलाएंगे तीन चम्मच नाडियल देल यानि कि कोकनटोई। अब हम लेंगे दो चम्मच गुलाब जल बिल्कुल भी ऑप्सनल है अगर आपके पास नहीं है तो आप इसकी जगव पे नॉर्मल वोटर भी ले सकते हैं। अब इसे मिक्स करके एक अच्छा काड़ा पेस्ट बना ले। इसमें जरुरत लगे तो हमें नॉर्मल पानी एड़ करना है। आपको बिल्कुल ऐसा ही पेस्ट रेडी करना है इससे ज्यादा पतला भी नहीं और काड़ा भी नहीं। अब यह हमारी रेमेडी पूरी तरह से तयार है। अब मैं आपको दिखाऊंगी कि इसे कैसे लगाना है। सबसे पहले अपनी स्कीन को नॉर्मल वाटर से वास करके उसे पोंच लीजिए। अब आपको कोटन बॉल की मदद से या तो अपने फिंगर की मदद से इस तरह से इसे अपलाई करना है। वीट फ्लॉर और तर्मरिक में कोकनट ओयल मिनाने से बहुत ही आसानी से हैर रिम्यूम हो जाते हैं। और इससे स्कीन भी शॉप्ट बनता है। कोकनट ओयल में एंटिफंगल प्रोपरटेस होते हैं। जिससे आपकी स्कीन में रेसिस या इरिटेशन नहीं होगा। और इससे आपकी स्कीन क्लेन और फैर बनेगी। अब इसे 15-20 मिनट तक सूखने के लिए छोड़ दीजिए। अब यह लगबग सूख गया है। अब इसे हमें हैर क्रोथ के अपोजिट डिरेक्शन में रब करना है। दोस्तों मैं आपको एक बात बताना चाहूंगे कि यह नैचरल तरीका है। इससे एक ही बार में पूरे बाल रिमू नहीं होंगे। इससे आपको विक में कम से कम 2-3 बार जरू ट्राय करना है। जिससे धीरे धीरे आपके सारे अंचाहे बाल खत्म हो जाएंगे। अब इसे हमें वास कर लेना है। अंचाहे बालों को दूर करने का यह सबसे असरदार और सबसे बेश्ट तरीका है। तो फ्रेंज आप इसे जरूर ट्राय करें और अपने अनुभाव हमें शेयर करें। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज इसे लाइक करें और अपने सभी जरूरत मन दोस्तों के साथ इसे जरूर शेयर करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों हम फिर से मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई।